किसी भी प्लांट के अंदर जब भी आप काम करने जाएं तो खासकर आप अपने सेफ्टी का ध्यान जरूर दें, क्योंकि अगर कुछ भी नुकसान होता है तो इसकी भरपाई कोई भी नहीं कर पाएगा। तो आज हम लोग बात कर रहे हैं gas cutting के बारे में। अगर आप गैस कटर हैं या फिर गैस कटर का काम सीख रहे हैं तो हमेशा काम शुरू करने से पहले आपको सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए कुछ चीजों को चेक करना बहुत जरूरी है। यानी gas cutting सेट का इंस्पेक्शन करना एक तरह से कहा जाए तो बहुत जरूरी है, नहीं तो बहुत बड़ा हादसा या नुकसान हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो काम शुरू करने से पहले आपको पता होना चाहिए कि gas cutting एक हॉट वर्क जॉब है और इसे शुरू करने के लिए आपके पास हॉट वर्क परमिट होना चाहिए। तो जब तक आपके पास हॉट वर्क परमिट ना हो तब तक आप काम शुरू नहीं कर सकते। हाँ, आप अपने सामान का अरेंजमेंट जरूर कर सकते हैं। तो परमिट मिलने के बाद अगर आप जहाँ हैं वहाँ अगर साइन करने का रूल्स एंड रेगुलेशंस हो तो आप वहाँ पर साइन कर दीजिए परमिट पे। उसके बाद परमिट को अच्छे तरीके से देख लें, उसके बाद आप काम शुरू कर सकते हैं। लेकिन हम आज बात कर रहे हैं कि काम शुरू करने से पहले, gas cutting का काम शुरू करने से पहले क्या ध्यान देना चाहिए, gas cutting सेट का किस तरीके से इंस्पेक्शन करना चाहिए, जो कि बिल्कुल जरूरी चीज है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले जो भी गैस सिलेंडर है उसका कंडीशन देखना चाहिए आपको कि कहीं से डैमेज तो नहीं है। अगर आप नए हैं तो आपको जानना बहुत जरूरी है कि gas cutting के लिए हम दो सिलेंडर का उपयोग करते हैं, जिसमें एक ऑक्सीजन होता है और दूसरे में एसिटिलीन होता है, जिसे कुछ लोग डीए भी कहते हैं। डीए का मतलब होता है डिसॉल्व्ड एसिटिलीन। अगर आपके पास डीए नहीं है और अर्जेंट काम है तो आप डीए की जगह एलपीजी गैस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ आपको कलर कोड भी पता होना चाहिए गैस सिलेंडर का। जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर का जो कलर होता है वो ज्यादातर ब्लैक ही होता है और डीए वाले सिलेंडर का जो कलर होता है वो मरून होता है। यहाँ पर एक और सिलेंडर हम लोग ज्यादातर उपयोग करते हैं जो कि वेल्डिंग के लिए, आर्गन सिलेंडर का। तो उससे आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आर्गन सिलेंडर ज्यादातर लाइट ब्लू कलर में होता है। ये सारी चीजें चेक करने के बाद एक बार ट्रॉली का भी कंडीशन आपको देख लेना चाहिए जिसमें सिलेंडर को रखा जाता है कि ट्रॉली का पहिया सही है कि नहीं है, क्योंकि उससे आपको मूवमेंट में आसानी होती है। अगर पहिया डैमेज होगा तो एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में आपको दिक्कत आएगी। उसके बाद सिलेंडर को लॉक करने के लिए उसमें एक चैन होता है, उसको देख लेना चाहिए कि चैन है या नहीं है। अगर नहीं है तो आप दूसरा ट्रॉली बिल्कुल यूज कर सकते हैं, उस ट्रॉली को यूज ना करें, क्योंकि सिलेंडर को बांध करके रखना जरूरी है, नहीं तो वो गिर सकता है। तो ये सारी चीजें आपको चेक करनी है। और सबसे खास चीज जो आपको चेक करना है वो है होस।
यानी कि जो पाइप है उसमें देखना है कि कहीं से वो कटा फटा तो नहीं है या उसमें कहीं ज्वाइंट तो नहीं है। ये सारी चीजें भी जरूर चेक करना चाहिए। उसके बाद आपको एक बार रेगुलेटर को भी चेक करना चाहिए, यानी जहां आप रेगुलेटर टाइट करते हैं वहां सोप सॉल्यूशन यानी साबुन का घोल डालकर चेक कर सकते हैं कि कहीं से लीक वगैरह तो नहीं हो रहा है। चलिए, उसके बाद Gas Cutting के लिए जो होस का इस्तेमाल हम करते हैं उसका कलर भी आपको पता होना चाहिए। जैसे ऑक्सीजन सिलेंडर का जो होस होता है उसका कलर ब्लू होता है और डीए सिलेंडर का जो होस होता है उसका कलर रेड होता है। तो ये सारी चीजें आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपको एक और खास चीज का ध्यान देना है कि डीए सिलेंडर को हमेशा फायर ब्लैंकेट से ढक करके रखना चाहिए, क्योंकि काफी एक्सप्लोजिबल गैस होता है एसिटिलीन। तो अगर ज्यादा टेम्परेचर होगा तो वो फायर होने के चांसेस हैं, इसलिए उसे कोशिश करिए कि ढक कर ही रखा जाए। उसके बाद सिलेंडर के वाल्व को खोलने के लिए जो की होता है वो सही होना चाहिए, नहीं तो जब आपको वाल्व खोलना हो या फिर बंद करना हो तो उसमें परेशानी आ सकती है। इसके अलावा सिलेंडर के ऊपर किसी भी प्रकार का तेल या ग्रीस या फिर गंदगी नहीं होना चाहिए। इन सारी चीजों का भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि सिलेंडर जो भी आपके पास है उसको ज्यादा टेम्परेचर में ना रखें, यानी सिलेंडर आपका ज्यादा हीट ना हो। तो कोशिश यही करें कि थोड़ा ठंडे जगह पे रखें या फिर कहने का मतलब है कि उसको ढक के रखें, ये सबसे अच्छा तरीका है। अगर इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए Gas Cutting सेट का इस्तेमाल आप करते हैं तो यकीनन आप बिल्कुल सुरक्षित हैं और अच्छे तरीके से काम कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। जल्दी मिलेंगे किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी नए video में। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली और भी videos का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। तो जल्दी मिलेंगे किसी नए video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।